Welcome to step up स्वागत है आप सभी लोगों का The Indian Express के एडिटोरियल डिस्कशन में। आज है 13 मार्च 2019। तो आइए सबसे पहले ये देख लेते हैं कि ऐसे कौन से आर्टिकल्स हैं जो आज हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। ये ऊपर के दोनों आर्टिकल पॉलिटिकल आर्टिकल हैं। इस पेज पर ये आर्टिकल कस्टोडियल डेथ्स के बारे में है जो भी बिहार में देखने को मिला, लेकिन आर्टिकल में पॉलिटिक्स से ज़्यादा डिस्कस की गई है। कुल मिलाकर इस पेज पर आज कोई भी ऐसा आर्टिकल नहीं जो हम डिस्कस कर सकें, लेकिन इस पेज पर जो दोनों आर्टिकल हैं दो के दोनों ही इंपॉर्टेंट हैं। ये आर्टिकल वुमेन रिप्रेजेंटेशन के बारे में है, जबकि ये आर्टिकल Official Secret Act के बारे में है। In fact Official Secret Act को बैकग्राउंड में रखकर एक इंडिविजुअल की स्टेट के साथ जो बॉन्डिंग होती है, जो रिलेशनशिप होती है, उसको यहाँ पे एक्सप्लेन करने की कोशिश की गई है। अच्छा टॉपिक उठाया गया है, दोनों ही टॉपिक्स को डिटेल से डिस्कस करेंगे। आगे बढ़ते हैं, उसके पहले आप इन्फॉर्मेशन अवेल कर सकते हैं फाउंडेशन कोर्सेज के बारे में, जहाँ पर आप क्लासरूम प्रोग्राम के साथ साथ पर्सनल गाइडेंस के प्रोग्राम को भी अवेल कर सकते हैं। क्लासरूम प्रोग्राम और पर्सनल गाइडेंस का जो प्रोग्राम है ये इंटीग्रेट करने के बाद आपकी तैयारी इंक्लूसिव हो जाती है। क्लासरूम प्रोग्राम में सेवन एटी आवर्स में आपका पूरा सिलेबस कंप्लीट किया जाता है। एक्सपीरियंस फैकल्टीज होती हैं, वेल स्ट्रक्चर स्टडी मटीरियल होता है। बाकी अपने टीचर्स से आप इंडिविजुअली इंटरेक्ट भी कर सकते हैं। टाइम मैनेजमेंट करवाया जाता है एक इंडिविजुअल कोच के द्वारा, जो आपको टारगेट देकर आपकी सेल्फ स्टडी करवाते हैं under personal guidance programme. Prelims mains की टेस्ट सीरीज आपके इस प्रोग्राम का हिस्सा होती है। इंटेंस राइटिंग प्रैक्टिस करवाई जाती है। सुपरवाइज करते हैं आपके कोच की आपकी तैयारी कब कैसे और बेहतर हो सकती है। बैचेस जो अनाउंस्ड हैं वो 26 मार्च से अनाउंस्ड हैं। आप इन बैचेस के लिए इन्फॉर्मेशन अवेल कर सकते हैं। 26 मार्च की बैचेस के लिए अगर आप डिस्काउंट अवेल करना चाहते हैं तो जो चार्ट मैंने आपको बहुत पहले दिखाया था वही एप्लीकेबल है। अगर आप 1 मार्च से 20 मार्च के बीच में इनरोल होते हैं तो 30% का डिस्काउंट अवेल कर सकते हैं। इस बारे में कोई और डिटेल इन्फॉर्मेशन चाहते हैं तो इस नंबर पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं जो स्लाइड में नीचे की ओर दिख रहा है, eight seven five double zero six nine four one nine पे, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं आज हमारे पास ऐसे राइटिंग के लिए क्या है। बी आर अंबेडकर जी का एक स्टेटमेंट आज हमारे पास है, religion is for man and not man for religion. धर्म का विकास व्यक्ति के लिए हुआ है, व्यक्ति धर्म के लिए नहीं है। कहने का मतलब ये है, एसेंस ये है कि अगर रिलीजन ऐसा है जो बुराइयां फैला रहा है या उसमें कुछ दिक्कतें हैं तो उनमें सुधार किया जाना चाहिए, क्योंकि अंततः जो धर्म होता है वो किसी व्यक्ति के लिए ही होता है। बी आर अंबेडकर जी के स्टेटमेंट का इस्तेमाल आप उस समय कर सकते हैं जब आप रिलीजन के बारे में कोई बात कह रहे हों, आपकी बातों में बल आ जाएगा। स्टेटमेंट का इस्तेमाल अपनी समझ, अपनी ज़रूरत के हिसाब से कर सकते हैं, जीएस पेपर 4 में भी और निबंध में भी। तो आइए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं अपना पहला article, a time for her story. Paper 2 से टॉपिक को जोड़िए, important aspect of governance, transparency and accountability वाले सेक्शन से। आइए आगे चर्चा करते हैं। The universe is made of stories not of atoms. किसी वाइज वुमेन ने एक बार कहा था कि जो ये पूरा यूनिवर्स है, ब्रह्मांड है, ये कहानियों से मिलकर बना हुआ है, अटॉम्स से मिलकर नहीं। इसी बात को संज्ञान में लेते हुए कुछ केस स्टडीज को यहाँ पर डिस्कस किया गया है। राइटर कहती हैं कि उन्होंने कुछ पार्लियामेंटेरियन से बातचीत की उनमें से एक पार्लियामेंटेरियन थी जो कि बहुत ही यंगेस्ट थी। वो अपनी स्टोरी शेयर करती हैं कि उन्हें क्या क्या दिक्कतें फेस करनी पड़ रही थी। वो काफ़ी यंग थी और उनका एक छोटा सा बेबी भी था जब वो पार्लियामेंट की प्रोसीडिंग्स में पार्टिसिपेट कर रही थी। वो बताती थी कि पार्लियामेंट जैसा एक इतना बड़ा इंस्टीट्यूशन जो इंडिया का है, वहाँ पर भी ऐसी फैसिलिटी नहीं मतलब क्रच की फैसिलिटी नहीं है कि वहाँ पर बच्चे को रखा जा सके। और यही कारण है कि उन्हें जब दो घंटे बाद एक इंटरवल होता है तो वो भागकर अपनी गाड़ी के पास जाया करती थी, अपनी कार के पास जाया करती थी, जहाँ पर उनके बच्चे की जो नैनी थी, जो उनकी देखभाल किया करती थी बच्चे की, वो बच्चे के साथ होती थी, जाकर वो बच्चे को देखती थी, दूध वगैरह पिला देती थी, ब्रेस्ट फीडिंग करवा देती थी। तो ये प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है एक पार्लियामेंटेरियन को वर्तमान में इतने बड़े इंस्टीट्यूशन से जुड़े होने के बावजूद। ये तो एक केस स्टडी रही। दूसरी केस स्टडी यहाँ पर बताई गई है कि जो पार्लियामेंटेरियन है वो बताती हैं कि कई बार उन्हें एक टीडीएस ट्रिप पे जाना पड़ता था इलेक्शन कैंपेनिंग के लिए। एक टीडीएस ट्रिप का वो ज़िक्र करती हैं, काफ़ी लंबे समय की ये ट्रिप्स हुआ करती हैं जहाँ पर वो रूरल राजस्थान में जाकर इलेक्शन की कैंपेनिंग कर रही थी। उनके साथ चालीस और कार्स थी, मेल कलीग्स थे, सिक्योरिटी मैन थे। इन बिटवीन अगर उन्हें कॉल ऑफ़ नेचर फील हो, यानी सपोज़ करिए कि किसी महिला को टॉयलेट लग जाती है, तो उस स्थिति में उस पूरे कारवां को रोकना, फिर टॉयलेट के लिए जाना, ये काफ़ी एम्बेरसिंग हो सकता है। कारण ये है कि स्थिति, जो माहौल है, वो ऐसा बनाया गया है। एक मेल हो सकता है इस बात की चिंता ना करे, लेकिन एक फीमेल को इस बात की चिंता होती है। तो वो कहती हैं कि इस स्थिति में उन्हें काफ़ी लंबे समय तक कॉल ऑफ़ नेचर को रोक कर रखना पड़ता है। सपोज़ करिए उन्हें अगर टॉयलेट लगी है तो वो उसे रोक कर रखती हैं, और इसके लिए होता यह है कि लगभग हर कैंपेनिंग के बाद उन्हें एक यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन फेस करना पड़ता है। आप काफ़ी लंबे समय तक ऐसा करते हैं तो फिर नुकसान होना ही होना है। तो जो माहौल है इंडियन सोसाइटी का वो कुछ ऐसा है कि वो कई सारी छोटी छोटी चीज़ों में वुमेन्स के अगेंस्ट आ जाता है जो हम कई बार फील भी नहीं कर पाते। Politics is one area where we have not come a long way. Politics एक ऐसा एरिया है जहाँ पर अभी भी हम बहुत आगे नहीं आए हैं। महिलाओं की स्थिति के बारे में अगर हम चर्चा करें तो 2019 में वुमेन्स का जो एक्चुअल इन्वॉल्वमेंट है वो अभी भी बहुत ही कम है लगभग सभी पार्टीज़ में। 10 में से 9 लेजिस्लेचर्स आज भी मेन हैं। वुमेन के एक्चुअल पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेशन की अगर आप बात करें पार्लियामेंट में तो इंडिया 190 देशों की ग्लोबल रैंकिंग में एक सौ इक्यानवे स्थान पर आता है, मतलब हम बहुत ही खराब स्थिति में हैं। आठ जो साउथ एशियन हमारे नेबर्स हैं उसमें इंडिया की रैंकिंग अफगानिस्तान, बांग्लादेश, इवन पाकिस्तान और नेपाल से भी नीचे है वुमेन पार्टिसिपेशन को लेकर। एक इंटर पार्लियामेंट्री फोरम ने 2014 में इस बात को बताया कि जो इंडिया के वुमेन हैं वो less than 12 percent seats occupy करती हैं लोकसभा और राज्यसभा दोनों में। इवन जो स्टेट या नेशनल लेवल पर डिसीजन मेकिंग बॉडीज हैं वहाँ पर भी वुमेन का जो पार्टिसिपेशन है वो काफ़ी कम है, वो अंडर रिप्रेजेंटेड है।
कहने को तो वर्तमान व्यवस्था में दो बहुत ही बड़े पोर्टफोलियो वुमेन को दे दिए गए हैं। अगर आप जानते हो तो डिफेंस और external affairs, ministry of external affairs and defence ministry, यहाँ पर वुमेन को हेड बना दिया गया है। लेकिन राइटर कहते हैं कि ये एक सिर्फ दिखावा है। यहाँ पर अगर कोई बायलैटरल ट्रीटीज की भी जाती हैं, या ये कहते हैं कि कोई भी जो हमारे honourable prime minister foreign trip पर जाते हैं तो कभी भी वो मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स की जो हेड हैं या फिर डिफेंस मिनिस्ट्री की जो हेड हैं उन्हें अपने साथ लेकर नहीं जाते। कोई भी महत्वपूर्ण बायलैटरल ट्रीटी की जाती है तो उसे हमारे प्राइम मिनिस्टर खुद ही करते हैं। मतलब उन्हें एक पोर्टफोलियो तो सौंप दिया गया है, लेकिन महत्वपूर्ण काम उन्हें नहीं करने दिए जाते। Why lay so much stress on active and fair gender representation in legislature? Some may ask. एक सवाल पूछा जा सकता है कि आखिर हम इतना स्ट्रेस क्यों कर रहे हैं, आखिर हम ऐसी कोशिश क्यों कर रहे हैं कि महिलाओं को बहुत ज़्यादा रिप्रेजेंटेशन दिए जाने की ज़रूरत है। तो फैक्ट ये है कि एक्टिव और प्रॉपर रिप्रेजेंटेशन हर मार्जिनलाइज्ड ग्रुप के लिए बहुत ज़रूरी है, इंक्लूडिंग वुमेन, जो कि सबसे बड़ा चंक क्रिएट करती हैं, मतलब इंडिया की हाफ पॉपुलेशन कवर करती हैं, तो उन्हें तो कम से कम रिप्रेजेंटेशन फेयर मिलना ही मिलना चाहिए। There has been noticeable spurt, काफ़ी अच्छी उछाल देखने को आप देख सकते हैं सोशियो इकोनॉमिक पोजीशन में वुमेन के पंचायत में। पंचायत में सिचुएशन इंप्रूव हुई है। रिकॉर्ड्स बताते हैं कि पिछले तीन डिकेड्स में pro women pro family decision ज़्यादा लिए गए हैं। इंडिया स्पेंड ये एक जर्नलिस्ट ग्रुप है जो कि डेटा के बेसिस पे कुछ एनालिसिस प्रस्तुत करने की कोशिश करता है। उन्होंने बताया तमिलनाडु को बैकग्राउंड में रखकर एक रिपोर्ट पब्लिश की कि जहां पर पंचायतों में महिलाएं सत्ता में हैं, अपने मेल काउंटर पार्ट्स के कंपैरिजन में वहां पर जो पब्लिक फंड होता है उसे 48% ज़्यादा डिसबर्स किया गया है। मतलब फंड का ज़्यादा अच्छी तरीके से इस्तेमाल ऐसी जगहों पर किया गया है जहां पर महिलाओं ने पंचायत की कमान को संभाल रखा है। In this atmosphere of mutual suspicion and trust deficit across political parties, Odisha CM Naveen Patnaik decision to field women candidates 33% of the state in general elections provides a welcome relief. ऐसी स्थिति जहां पर महिलाओं को अधिकार नहीं दिए जा रहे हैं, उस स्थिति में बीजू जनता दल यानी कि उड़ीसा के जो सीएम हैं नवीन पटनायक, उड़ीसा की पार्टी है बीजू जनता, जनता दल, उन्होंने डिसीजन लिया है कि वो इस जनरल इलेक्शन में 33% जो सीट्स हैं वो महिलाओं को अलोकेट करेंगे। तो ये काफ़ी रिलीफ की बात है और इसके लिए उन्हें अप्रिसिएट किया जाना चाहिए कि एटलीस्ट उन्होंने एक बिगनिंग की है। इसके पहले मैंने एक इंट्रोडक्शन दिया था कि अन्य पॉलिटिकल पार्टीज को भी इस संबंध में बीजू जनता दल से सीखना चाहिए और इस दिशा में कुछ काम करना चाहिए, जबकि महिलाओं के रिप्रेजेंटेशन के संबंध में जो एक कानून है वो पिछले चार दशकों से ठंडे बस्ते में पड़ा हुआ है। Stories that surface from time to time so that it is not only that men will frequently treat women badly, but that is accepted as their choice whether or not to give women power and how much. Stories ये बताती हैं कि केवल ऐसा नहीं है कि महिलाओं को जो मेल हैं वो गलत तरीके से ट्रीट करते हैं, बल्कि इस तरीके से भी है कि महिलाओं को कितनी ऑटोनॉमी दी जाएगी ये भी पुरुषों के ऊपर ही है। वो देना चाहते हैं तो देंगे, नहीं देना चाहते हैं तो नहीं देंगे। सारी सत्ता अभी भी उनके हाथों में ही है।
और ये जो माइंडसेट है, इसे हमें चार पहलुओं से एनालाइज करने की ज़रूरत है। इस मुद्दे पर एक डिबेट रिक्वायर्ड है। तो कौन से चार डायमेंशंस हैं जहाँ पर हमें ध्यान देने की आवश्यकता है? Women as an elected group are subordinate to party. अगर महिलाएँ किसी सत्ताधारी पार्टी में हैं भी तो वहाँ पर वो एक ऐसे पॉलिटिकल पार्टी के सबॉर्डिनेट होती हैं जो कि एंटायरली मेल से बना हुआ है। वहाँ पर वो अपनी आवाज़ वैसे बुलंद कर नहीं पाती हैं जितना उन्हें अधिकार होना चाहिए। उनकी बायोलॉजी की वजह से, वुमेन की बायोलॉजी की वजह से उन्हें मेल के सबॉर्डिनेट मान लिया जाता है। ये दूसरी बहुत बड़ी समस्या है, इस डायमेंशन पर हमें विचार करने की ज़रूरत है। तीसरी बात कि जो प्राइमरी रोल होता है उनका फैमिली को रेस करने का, वो भी एक्टिव पॉलिटिक्स में उनकी एंट्री को बार करता है, क्योंकि इससे ऐसा एक ऐसी भावना तैयार कर दी गई है कि अगर महिलाएँ किसी अन्य काम में जाती हैं तो जो इंडिया की होम लाइफ है वो हिंडर हो जाएगी, जिसके लिए इंडिया जाना जाता है। ये भी मुद्दा डायमेंशन ऐसा है जो विचारणीय है, जहाँ पर विचार करने की ज़रूरत है। जो ऑल वुमेन हैं वो सेम बायोलॉजी शेयर करती हैं, इसीलिए उन्हें एक ग्रुप में रखा जाना चाहिए और एक तरीके से ट्रीट किया जाना चाहिए, ना कि उन्हें इंडिविजुअली ट्रीट किया जाना चाहिए। ये जो दिक्कत है, ये भी आज भारतीय समाज का बहुत ही मूल हिस्सा बन चुकी है। जबकि यहाँ पर ज़रूरत यह है कि हर महिला या पुरुष को एक इंडिविजुअल होना चाहिए, महिलाओं या पुरुषों का एक समूह नहीं होना चाहिए जैसा कि आज ट्रीट किया जाता है। तो ये चार डायमेंशंस हैं जहाँ पर हमें विचार करने की ज़रूरत है। यहाँ पर दो और केस स्टडीज़ को एक्सप्लेन किया गया है। राइटर बताती हैं कि एक ग्रैंड मदर हैं, जैसे एक बहुत बड़ा पीपल का पेड़ होता है और वो बहुत सारी स्टोरीज अपने आप में समेट कर रखता है, वैसे ही वो एक ग्रैंड मदर से पूछती हैं जो कि एक विडो हैं आज के समय में। एक समय था जब उनके सभी बेटे, उनके पति गांधीयन सत्याग्रह में बहुत ही एक्टिव रोल प्ले कर रहे थे अपने छोटे से टाउन में। तो राइटर उनसे पूछती हैं कि आखिर उन्होंने क्यों नहीं पार्टिसिपेट किया गांधीयन मूवमेंट में, आज़ादी की लड़ाई में, घर के बाहर निकलकर। तो वो जो ग्रैंड मदर हैं वो ये कहती हैं कि वो करना चाहती थी, वो पार्टिसिपेट करना चाहती थी, लेकिन जब उन्होंने घर के मेल से पूछा कि अगर वो गांधीयन सत्याग्रह में जाकर पार्टिसिपेट करती हैं तो क्या उसके बाद भी उन्हें घर वापस आकर नहाकर उनके लिए दाल और चावल पकाना पड़ेगा, तो उन सभी लोगों ने मुंह फेर लिया। तब उन्हें ऐसा लगा कि बाहर जाकर कुछ भी करने के लिए उनके पास कुछ नहीं है और उन्होंने बाहर ना जाने का फैसला किया। तो यहाँ पर इस स्टोरी के जरिए इंडिकेट करने की कोशिश की जा रही है कि उनके पास एक डुअल डुअल रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। मतलब अगर एक काम उनको सौंप दिया गया है कि उन्हें घर की जिम्मेदारी उठानी है, उसके इतर अगर वो कोई काम लेती भी हैं तो उन्हें वो काम तो करना ही पड़ेगा जो उनके पास है, कोई रियायत नहीं है। दूसरी केस स्टडी यहाँ पर बताई गई है, वो लेट अरुणा आसफ अली से interview करती हैं जो राइटर हैं, कुछ समय पहले, डिकेड्स पहले। तो वहाँ पर वो बात करती हैं तो उनसे पूछती हैं, तो वहाँ पर अरुणा आसफ अली जी बताती हैं, आपने इनका नाम अगर सुना हो तो आप मॉडर्न इंडिया में इनके बारे में पढ़ते हैं, क्विट इंडिया मूवमेंट के समय में इन्होंने बहुत ही की रोल प्ले किया था और उसके बाद आज़ादी के बाद भी एक्टिव पॉलिटिक्स में रही थी, ये Delhi की पहली मेयर भी बनी थी।
तो ये कहती हैं कि बाबा साहब अंबेडकर जी ने महिलाओं को आगे बढ़ाया कि वो इस मूवमेंट में हिस्सा लें। मूवमेंट वुमेन को भी प्रॉपर रिप्रेजेंटेशन दिखाना चाहिए नेशनल डिसीज़न मेकिंग में। राइटर कहती हैं कि शुरू में जो अरुणा आसफ अली जी की बात की जा रही है यहाँ पर, अरुणा आसफ अली जी कहती हैं कि शुरू में तो जब उन्होंने मूवमेंट में पार्टिसिपेट किया तो वो काफ़ी एंथुसियास्टिक थी, लेकिन उनके पार्टिसिपेशन का रीज़न आइडियोलॉजिकल नहीं था। मतलब उनकी अपनी कोई आइडियोलॉजी नहीं थी कि उन्हें नेशनल मूवमेंट में पार्टिसिपेट करना चाहिए। उन्होंने इस नेशनल मूवमेंट में पार्टिसिपेट इसलिए किया था क्योंकि वो बहुत प्यार करती थी अपने पति से, अपने भाइयों से, अपने बेटों से, क्योंकि वो सभी पार्टिसिपेट कर रहे थे। उन्हें ऐसा लगा कि उनके लिए उन्हें भी पार्टिसिपेट करना चाहिए। आसफ अली जी बताती हैं कि मेन डिसाइड करते थे कि कोर्स ऑफ़ एक्शन क्या होगा और महिलाओं ने तो बिल्कुल जो लैम्प्स होते हैं, भेड़ें होती हैं, उनकी तरह उन्हें सिर्फ़ फॉलो किया, कोई भी सवाल नहीं पूछे गए। उन पर बहुत अच्छी तरीके से भरोसा किया गया महिलाओं के द्वारा और इन बिटवीन वो ये भूल गई कि उन्हें जेंडर इक्वलिटी पर भी बात करनी चाहिए थी। तो यहाँ पर दो केस स्टडीज़ हमने देखी जहाँ पर महिलाओं की स्थिति को एक्सप्लेन करने की कोशिश की गई है। कंक्लूजन में ये बोला गया है कि 2019 में जो इलेक्शंस आने वाले हैं, वहाँ पर हमें फैमिली रिलेशनशिप और मदरहुड और वुमेन की जो इनएलिनेबल ड्यूटीज़ हैं, उनसे आगे बढ़कर उनके अधिकारों के बारे में सोचना होगा। ये तब तक नहीं हो पाएगा जब तक कि हम एक ऐसी स्थिति पैदा ना कर दें, एक ऐसे समाज का निर्माण ना कर दें, जहाँ पर महिलाओं को बुली ना किया जाए। बुली करने का मतलब होता है डरा धमका के, प्रेशराइज करके कोई काम करवा लेना, वर्बली, फिजिकली, पॉलिटिकली, इकोनॉमिकली। जब तक उन्हें दबाया नहीं जाएगा, हम एक ऐसे समाज का निर्माण नहीं कर लेते जहाँ पर वो फ्री हों, तब तक हम उनके अधिकारों के लिए और आगे तक नहीं सोच पाएँगे। तो ये पूरा आर्टिकल हमने यहाँ पर देखा। देखते हैं अगला article, secrets are not sacred. जो सीक्रेट्स हैं ये बहुत पवित्र नहीं होते। ये इस टॉपिक का टाइटल है। पेपर टू से टॉपिक को जोड़ सकते हैं, important aspect of governance, transparency and accountability वाले सेक्शन से। बैकग्राउंड में Official Secret Act को रखा गया है। Official Secret Act के कई सारे छोटे छोटे क्लॉज हैं, उनमें अलग अलग सजा के प्रावधान हैं, वो सारी बातें आपके लिए महत्वपूर्ण नहीं है, लेकिन official secret act whole and soul है क्या, ये जान लेना जरूरी है। तो ये मैं आपको बता देता हूँ। देखिए, Official Secret Act को कॉलोनियल एरा में 1923 में बनाया गया था। ये एक तरीके का एंटी एस्पियोनेज एक्ट था, जिसके तहत अगर कोई भी व्यक्ति किसी क्लासिफाइड इंफॉर्मेशन को चुरा लेता है, उसे पब्लिक कर देता है, या फिर किसी ऐसे व्यक्ति को दे देता है जिसके पास वो इंफॉर्मेशन नहीं होनी चाहिए, तो फिर उसे सजा दी जाएगी। यहाँ पर क्लियरली स्टेट किया गया है कि ऐसा कोई भी एक्शन जिसके तहत कोई व्यक्ति स्टेट के एनिमी के अगेंस्ट हेल्प करता है या स्टेट के एनिमी को हेल्प करता है, तो इसे Official Secret Act का वायलेशन माना जाएगा और उसे पनिश किया जाएगा। किसी भी ऐसी इंफॉर्मेशन को अगर लीक किया गया जो कि इंडिया की सॉवरेंटी और इंटीग्रिटी को हर्ट करता है, स्टेट की सिक्योरिटी को खतरे में डालता है, या फिर किसी फॉरेन स्टेट के साथ फ्रेंडली रिलेशंस को हर्ट करता है, तो फिर इस एक्ट के तहत उस व्यक्ति को सजा दी जाएगी। देखिए, इस एक्ट का निर्माण ब्रिटिश रूल के दौरान उस समय की सरकार ने अपने सीक्रेट को सुरक्षित रखते हुए अपने आप को अपने दुश्मनों से बचने के लिए इस कानून का निर्माण किया था। उस समय उनके दुश्मन कौन थे? इंडिया के नेशनलिस्ट लीडर्स। लेकिन उसके बाद भी इस कानून का इस्तेमाल आज तक किया जा रहा है। तो इसी संबंध में ये आर्टिकल लिखा गया है। देखते हैं क्या बातें बताई गई हैं। जो ग्रेटेस्ट फेलिंग है इंडियन पब्लिक लाइफ की पिछले सत्तर सालों में वो ये है कि हम आज समझ ही नहीं पाए हैं कि जो सरकार है वो लोगों की जो पब्लिक लाइफ है उसे कैसे आइडेंटिफाई करे। उसका सही मतलब ही हम नहीं ढूंढ पाए। लोगों के जीवन का कितना महत्व है हम उसे सही तरीके से फ्रेम नहीं कर पाए हैं। हमें एक भरोसा दिलवा दिया गया है कि स्टेट और सोसाइटी वो एक ही चीज़ें हैं। मतलब जो राज्य है और जो समाज है दोनों एक ही है। और पब्लिक गुड जो organ of the government, organ of the state, यानी राज्य से जो पब्लिक गुड क्रिएट किया जाता है, जो सरकार कहती है कि हाँ ये आपके लिए अच्छा है, वही आइडियल सिटीजनशिप को समराइज करता है, मतलब वही सही है। तो ये जो कंफ्यूजन क्रिएट की गई है कि जो स्टेट है और जो सोसाइटी है दोनों एक ही है, ये दिक्कत वाली बात है। This is not actually nationalism और पैट्रियोटिज्म। इन बातों को फॉलो करना एक्चुअली में इस ट्रू सेंस में नेशनलिज्म या पैट्रियोटिज्म नहीं है, ये स्टेटिज्म है जहाँ पर राज्य अपने आप को एसर्ट करता है और ये काफी लंबे समय से चला आ रहा है। इसके बहुत ही सीरियस कंसिक्वेंसेस होते हैं पब्लिक वेलफेयर के लिए और हमारी इनेबिलिटी है कि आज भी हम लोगों के इंटरेस्ट को और स्टेट के इंटरेस्ट को डिफरेंशिएट नहीं कर पा रहे हैं। अच्छा होता है कि दोनों एक ही हों, बट ये बहुत ही रेयर सेंसेस में देखने को मिलता है, रेयर केसेस में देखने को मिलता है। पब्लिक वेलफेयर बेस्ट तरीके से सर्व तब होता है जबकि सिटीजन्स के पास ये अधिकार हो कि वो वेलफेयर के टर्म्स को खुद डिसाइड कर सकें, वो ये निर्धारित कर सकें कि आखिर उनके लिए एक्चुअली में वेलफेयर क्या है, ना कि ये चीजें सिविल या लीगल ब्यूरोक्रेसीज डिसाइड करें। वो अपने मनमाने तरीके से डिसाइड कर देते हैं कि ये वेलफेयर है और ये नहीं है। जो Official Secret Act है 1923 का, जिसे आप OSA भी कह सकते हैं, Official Secret Act, even though it powers have been curtailed by past court judgment, कई सारे कोर्ट जजमेंट से इसकी पावर्स को कर्टेल किया गया है, इसका सहारा लेके कभी भी किसी को भी बुक कर लिया जाता था। तो फिर कई सारे जजमेंट्स में कोर्ट्स ने ये क्लैरिफाई करने की कोशिश की है कि ब्लाइंडली किसी भी व्यक्ति को इस एक्ट का सहारा लेके बुक नहीं किया जा सकता। लेकिन फिर भी ये एक ऐसा कानून है जो कि सिटीजन्स की लाइफ को हिंडर करता है। सीक्रेट के नाम पे जो आइडिया ऑफ सीक्रेट है उसे प्रिजर्व करने के लिए लोगों के सामान्य जीवन में इंटरवीन किया जाता है। The secret is put forward as a sacred idea. यहाँ पर सीक्रेट को इतने पवित्र आइडिया के तौर पे पोर्ट्रे करने की कोशिश की जाती है कि जो सीक्रेट्स हैं ये हमें एवल से बचा रहे हैं और ये एवल्स ऐसे हैं कि इनसे इनसे जो रक्षा है वो केवल स्टेट ही कर सकता है और एक सामान्य व्यक्ति को इस संबंध में कोई भी सवाल पूछने का कोई अधिकार नहीं है। ये जो सीक्रेट है गवर्नेंस का एक तरीके का मेथड, ये सोसाइटीज में अनक्वेश्चनिंग फेथ क्रिएट करने का प्रयास करता है जो कि उचित नहीं है, जो कि सही नहीं है। जो Official Secret Act है ये कॉलोनियल एरा का एक कानून है जो आज भी बना हुआ है। ये जो कानून है, ये इरिस्पेक्टिव ऑफ पॉलिटिकल पार्टी अपना काम करता रहता है। कोई भी पॉलिटिकल पार्टी आए, सभी इसका इस्तेमाल करते हैं और एक पेरेंट चाइल्ड रिलेशनशिप स्टैब्लिश करने की कोशिश की जाती है राज्य और सिटीजन्स के बीच में। हमें ये अधिकार क्यों नहीं होना चाहिए कि हम ये सवाल पूछ सकें कि आखिर ऐसे कानून में बदलाव की आवश्यकता है अथवा नहीं है? क्या पॉलिटिशियंस ही ऐसे ग्रुप ऑफ पीपल हैं जो इस अंडरस्टैंडिंग से इक्विप्ड हैं कि देश के लिए क्या अच्छा है और क्या अच्छा नहीं है? Official Secret Act का एक बहुत ही क्लोज कजिन है, मतलब वैसा ही एक सिमिलर कानून है जो कि लोगों की स्थिति को खराब करने की कोशिश करता है। वो भी कॉलोनियल एरा का ही एक कानून है जिसे आप सेडिशन के नाम से जानते हैं, सेक्शन 124 ए ऑफ आईपीसी, जिसमें कहा गया है कि कोई भी ऐसा शब्द, एक्शन या फिर साइन जो कि वायलेंस इंसाइट करता हो वो सेडिशन के तहत आएगा, जो राज्य के खिलाफ कोई बात करता हो। इसका इस्तेमाल करके अक्सर लोगों को बुक कर लिया जाता है। अब इस संबंध में भी बड़ी वीकनेस है कि आखिर क्या चीज़ें सेडिशन के अंतर्गत आती हैं, क्या नहीं आती हैं। 2018 की सेडिशन के संबंध में जो एक रिपोर्ट तैयार की गई थी लॉ कमीशन के द्वारा, वहां पर लॉ कमीशन ने यह सजेस्ट किया था कि एक हेल्दी डिबेट की जरूरत है इस टॉपिक पर और सोचने की जरूरत है कि कंटेम्प्रेरी इंडिया में इन कानूनों की आवश्यकता है अथवा नहीं है। डिबेट दो आधारों पर जरूरी है। ये दो कौन से डायमेंशंस हैं जहां पर ये डिबेट रिक्वायर्ड है। पहली बात तो यह है कि अगर हम अनलिमिटेड स्कोप फॉलो करते हैं, ये आइडिया स्वीकार करते हैं कि जो फाइनल आर्बिटर है नेशनल वेलफेयर के लिए वो स्टेट है, राज्य ही ये डिसाइड करेगा कि वेलफेयर देश के लिए क्या है और क्या नहीं है, तो ये आइडिया गलत है। क्योंकि देखिए यहाँ पर अलग-अलग पॉलिटिकल पार्टीज जो हैं वो सत्ता में होती हैं और कई बार इन पॉलिटिकल पार्टीज के अपने शॉर्ट टर्म गोल्स होते हैं जिनके आधार पर ये स्टेट के वेलफेयर को डिसाइड करने की कोशिश करते हैं। कई बार या हम ये जानते हैं कि पॉलिटिकल पार्टीज ही स्टेट को फॉर्म करते हैं, तो स्टेट का जो आइडिया है उसके लिए क्या अच्छा है और क्या बुरा है ये केवल ये पॉलिटिकल पार्टीज डिसाइड करेंगे, ये उचित नहीं है। ये मुद्दा है जहां डिबेट की जरूरत है। दूसरी बात कि सेडिशन क्या है, इसे डिफाइन किए जाने की आवश्यकता है और इसके लिए हमें नेशनलिज्म की मीनिंग को रीथिंक करना होगा। एक्चुअली में नेशनलिज्म क्या है? नेशनलिज्म एंटी कास्टिज्म होना चाहिए, रिलीजियस डाइवर्सिटी होनी चाहिए, ह्यूमन राइट होना चाहिए। इसीलिए नेशनलिज्म का जो आइडिया है हमें उसे भी इंट्रोस्पेक्ट करने की जरूरत है। तो ये दो मुद्दे हैं जहां पर डिबेट रिक्वायर्ड है। कंक्लूजन में ये बोला गया है कि to think of the nation in these ways how required that we do not subsume national life that is life of the people into that of state. अगर हम चाहते हैं कि हम इन सभी मुद्दों पर डिबेट करें और सही दिशा में जाएं तो हमें लोगों के जीवन को राज्य के जीवन के साथ जोड़ने की गलती नहीं करनी होगी। जो पॉलिटिकल पार्टीज के गोल हैं हमें उन्हें देश के गोल के रूप में स्वीकार नहीं करना होगा, क्योंकि उनके गोल्स कई बार बहुत ही नैरो माइंडेड होते हैं। अगर उनके गोल हमारे देश के गोल के साथ अलाइन हो जाएं तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन नहीं हो तो डिफरेंशिएशन को रिकॉग्नाइज किए जाने की जरूरत है। तो ये पूरा आर्टिकल हमने यहाँ पर देखा।
Interview का क्वेश्चन देखने के पहले एक महत्वपूर्ण इन्फॉर्मेशन ये है कि 16 मार्च से करंट अफेयर्स की एक स्पेशल क्लासेस को लॉन्च किया गया है। अब इस जो करंट अफेयर्स की ये क्लासेस हैं, इसमें लगभग अप्रॉक्सीमेटली 1000 टॉपिक्स को एग्जाम के पर्सपेक्टिव से कवर किया जाएगा। मोर एंड लेस इससे बाहर से क्वेश्चंस नहीं आने चाहिए, टॉपिक्स को बहुत ही केयरफुली चुना गया है। तो अगर आप इसके बारे में ज़्यादा इन्फॉर्मेशन चाहते हैं तो इन नंबर्स पे कांटेक्ट कर सकते हैं, इस बैच के बारे में इन्फॉर्मेशन अवेल कर सकते हैं। Interview का क्वेश्चन आपके लिए है, क्या आप सोल की इमॉर्टेलिटी में बिलीव करते हैं? आप ऐसा मानते हैं कि आत्मा नश्वर है, कभी मरती नहीं है? इस संबंध में आपके क्या विचार हैं? अगर आपका इंटरव्यूअर आपसे ये सवाल पूछे तो आपका जवाब क्या होगा? इस सवाल के जवाब को कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। यहाँ पर जो हमारा डिस्कशन है वो समाप्त होता है। Thanks for watching this discussion, thanks a lot.